Hello and welcome everyone आज जो हमारा MCQ का सेट हैं ताज रोल आप इन्फरमेशन टिकनोलजी इन गोवर्नेनर्स इस पटिक्यूलर लेक्ट्र में मैंने कुछ करन्ट बेसेट क्वेशन भी इंकुलूड किया है and you might find them little bit difficult but ये टॉपिक ही ऐसा है जिसमें आपको करन्ट की नॉलेज होना बहुत इंपोर्टेंट है जैसा की सेंट्रल गोवर्मेंट ने कुछ सा नया पोर्टल लांच किया है और किस सेट गोवर्मेंट और यूटी अद्मिस्ट्रेशन ने कुछ सी नई सिर्विस डिलिवर किया है थूँ आनलाइन so you must have this updated our current information as well and अगर आपको कुछ complexity आ रही है इस पर्टिकुलर टॉपिक में तो आप कमेंट सेक्शन में मैं मैं इस पर एक शॉर्ट लेक्चर ले के आऊंगा now let us start question first according to NESDA 2021 report now पहले हम समझेंगे NESDA है कि that is National E-Government Service Delivery Assessment now अभी assessment होता किस चीज़ का है तो आपको जाना पड़ता था तो आपको जाना पड़ता था ताहसिलदार आपज वहां पर आपकी मीटिंग हो दे थी पटवारी से दिन फुरा दिन फाइल ओपन करता था तो फिर उसके बाद आप अपने लैंड के रिकॉर्ड चेक कर पाते थे अब लास्ट यर गोर्मेंट एक इनिशेटीव लिया है कि आप यह सौरी जो लैंड के रिकॉर्ड से यह शिफ्ट करती है अनलाइन यह अब आप आप गर बैठ के अपने लैंड के रिकॉर्ड चेक कर सकते हो जब मन करें तब नो इसे कहते है एक गोर्न असर्विस देलिवरी तो अब मारा क्वेशन फर्स्ट था आप गरद्ट नगोर्मो प्रयूड के अपने नगोर्स्ट सेख विडिवड़ी देलीवरी ड्रीड फॉर्फेट चेक अनलाइन इन नौर्मो बैस्किल गाच्ट प्रफील था वान नंव दर्बार मो था तो जब आप दो करोई तो जब एक कैपिल से दुसरे कैपिल में शिफ्ट होती थी, तो जो फाइलेस थी, पजिकल फाइलेस थी, उनको फिर 300 ट्रक्स में लोड करके रहना पड़ता था, जिसके वज़से 200 करोर अनुविली खर्चे आ दे थे उस पे, तो अब ये इस मुझ को लास्ट यर 30 जून 2021 मे पिर 12 को लिए पुरते को ये ऌन प्लेच और ये सांवी प्रक्राइब लिए ढांसर ट्र एक में स्मकमिय जरुआता है अनुछ केपिल में शन्थी, तो खीट है किस एय। धो जाएंगे ये ये प्रोफेट में हो जायेंगे है इंप्रुश्य निलिवार अफथची ऑफ को सल्सेशन से इनरेघ, इनरेबनोपन द नेकृणी. N. इनर्पवन के सिक्टिखिवं कि अरिव्ट काी ओफिक जमिनगरफ ट्वेशन για अरेञे़ मारी नामी? इंटेक इस 5-20 दिस्टिक इन जैन 2022 तो कुन बन गी फिस्ट उनिन ट्रीट इस जुम्मा एंट कश्मीर तो बीज राइट अंसर कुछन फायो दिए अन्वल पोफामिनस एपोर्ट इस परोड़ तो ए इस राइट अंसर कुछन सिकस्ट इस जुम्मा एंट कश्मीर इंट इस इस बनाय गाया है निव सीओ अभिशेख सिंग तो सीज इस राइट आंसर इस जो संतिरी शिरी डुलिपृटी पंडित में है इस बनाय बियू ऑफाम एंट इस बनाय शिरी डुलिप और इस विए थे इस बनाय वेटित इस बनाय डेशेख ऑनट ए सुनारी सिंग और ए मोर्डित में भात थाइर को इन खोड़ इंट पैर जामिने मुश्सूरी आइट इस इस बनाय में इस ड़्टों आइट नेंख इन 2016 में अभी देखा, National E-Governance Plan approve हो, 2015 में क्या हुआ, National E-Governance Plan 2nd, और जिसे हम E-Karanti भी कहते हैं, वो approve हो, और जिसे हम E-Karanti कहते हैं, वो approve हो, और इन जितल इंडिया इनिशेटिव भी लाँच हो, Question 9, How many Mission Mode Projectors are there under National E-Governance Plan 2.0 or E-Karanti? तो कितने मिशन मोड प्रोजेक्टर से है इसके अंडर, that is 44, so C is right, answer Question 10, which state government, recently that's in July 2022, launched at the EFIR system, तो किस state government ने लाँच के EFIR system, ये basically हैं कि अगर किसी का मोबायल या किसी के टूबिलर चोरी हुए हैं, तो किस state government ने लाँच के, that is Gujarat, so E is right, answer Question 11, Prime Minister Narendra Modi has inaugurated Digital India Week 2022 at the Mahatmaa Mandir in Gandhinagar, Gujarat, the theme of this Digital India Week was, तो इसका theme किया था, that is, catalyzing new India's tech ad, so E is right, answer Question 12, which ministry has introduced the federated digital identities with aim to interlink the multiple identities of Indian citizens, basically multiple identities का होते हैं, कि आपके आदार काड होता है, पासपोर्ट होता है, पैन काड होता है, तो different identities होते हैं, अब हैं, सबको integrate किया जाग, interlink किया जाएगा, that is, federated digital identities में, तो किस ministry ने लाँच के, that is, Ministry of Electronics and IT, so D is right, answer Question 14, the things are good is carried out by means of electronic data interchange and other means of electronic communication is commonly referred as, basically, जब आप online trade करते हैं, जब आप Amazon या फिलिपकार्ड या अधर साइट से चीज़े मंगवाते हो online, that is called e-commerce, so D is right, answer Question 15, e-records and digital signatures are used to, कहां पर use होते हैं, pilling up any form and government यहां use होते हैं, issue of grants में भी यूज होते हैं, making payments में भी यूज होते हैं, so all of the above, so D is right, answer So with this summer, आज का session complete होता है, आप continuously dedication के साथ बढ़ाई करते रहें, अपने अपने parents का खयाल अच्छे सरके, good bye